Hello and welcome to my channel. आज हम ये देख रहे हैं Pisces यानी मीन राशि के लिए अप्रैल 2023 में आप लोगों की लव लाइफ कैसे रहेगी, इसी को लेकर ये रीडिंग है। गर्ल्स बॉय सभी के लिए रीडिंग होगी, जो सिंगल है, मैरिड कपल्स हैं या आप अगर किसी रिलेशनशिप में, तो आप सभी के लिए यहाँ रीडिंग और मैसेजेस हैं होंगे। और यहाँ मैं कार्ड शफल कर रही हूँ और देखते हैं आपके लिए क्या मैसेज है अप्रैल मंथ को लेकर टैरो डेक के साथ। ये कार्ड्स आए हैं आपके लिए और काफ़ी कुछ मैसेजेस हैं। फर्स्ट अगर टैरो डेक के साथ स्टार्ट करें आपके लिए रीडिंग, तो यहाँ से आपके लिए कार्ड आया है फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। तो आप में से कुछ लोग जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस के साथ रिलेशनशिप में हैं, यानी मिथुन, तुला और कुंभ आपके पार्टनर की राशियां हैं। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि अभी कुछ रिसेंटली हुआ है कपल्स के बीच में, बातचीत बंद है या कम है, या आप लोगों के बीच में मनमुटाव जैसी स्थितियां चल रही है। कुछ लोग ब्रेकअप से गुजर रहे हैं, कुछ लोगों के बीच में ऐसा कुछ हुआ है कि अभी ऐसी कोई फाइट वगैरह हुई हो सकती है, इस वजह से आप आइसोलेटेड फील करते आ रहे हैं अप्रैल मंथ के पहले तक। और अभी भी ऐसी एनर्जीज है आपकी कि आप अभी किसी से मिल नहीं रहे, बात नहीं कर रहे और अपने आप को बहुत अकेला महसूस कर रहे हैं। अगर आप एक सिंगल पर्सन भी हैं तो इसी तरह की एनर्जी में है कि बहुत अकेला आप अपने आप को फील कर रहे हैं। कुछ निराशा भरी स्थितियां आपके साथ है। पर यहाँ आप देख रहे हैं बैक में डोर ओपन है और यहाँ पे लाइट है, तो आपके लिए बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ है और ये एक डिवाइन टाइमिंग पे आपके लिए एक चेंज आएगा। जैसा नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है थ्री ऑफ वॉन्ड्स का, तो यहाँ एरीज, लियो, सैजिटेरियस भी आपके पार्टनर हो सकते हैं। कुछ लोगों के मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि की आपके पर्सन हो सकते हैं। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं उनकी तरफ से। ऐसा लग रहा है कि आप, हो सकता है उन्होंने अभी तक कुछ क्लियर नहीं किया रिश्ते में, कुछ इंटरेस्ट नहीं दिखाया, या वैसा जैसा आप चाह रहे थे वैसा कमिटमेंट या ऐसा कुछ आपको नहीं मिला है जो आप काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं किसी पर्सन का। कुछ लोग लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में भी यहाँ लग रहे हैं और दूरियों पे रिश्ता है आपका, इस तरह का लग रहा है।
और कोई चीज़ है जिसका या किसी क्वेश्चन का आंसर ढूंढते हुए आप दिख रहे हैं, तो कोई वेटिंग वाली एनर्जीज यहाँ दिख रही है। या तो आप एक सिंगल पर्सन है तो भी ऐसा लग रहा है कि आप जैसे पर्सन चाह रहे थे अपनी लाइफ में, जैसे लाइफ पार्टनर चाह रहे थे, वैसे अभी तक आपको नहीं मिले, तो आप काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं, ऐसी एनर्जीज में दिख रहे हैं। और दूरियों पे रिश्ता है आपका, आपके पार्टनर शायद आपके पास नहीं है अभी, ऐसा कुछ है। और नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है नाइन ऑफ वॉन्ड्स का। एरीज, लियो, सैजिटेरियस यानी मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि के आपके पार्टनर हैं। और यहाँ ओवर वर्क वाली एनर्जी है कि आपकी लव लाइफ इफेक्ट हो रही है क्योंकि आपके ऊपर काम का बहुत प्रेशर है, चाहे बर्डन बहुत है आपके ऊपर, काम का बोझ बहुत है और इसी वजह से आप अपने आप को बहुत थका हुआ महसूस कर रहे हैं, इस तरह की एनर्जीज में आप हैं। और यहाँ नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है हर्मिट का। तो कुछ लोग वर्गो के साथ कनेक्शन में हैं, कन्या राशि के आपके पार्टनर हैं, इंट्रोस्पेक्शन मोड पे हैं, हर्मिट मोड पे हैं, आत्मज्ञान आत्मचिंतन की स्थिति में हैं, इंट्रोस्पेक्शन वो कर रहे हैं कि उनसे कहाँ गलती हुई है, कहाँ उनसे मिस्टेक हुआ है, कुछ ऐसी स्थिति में वो पहुंच गए हैं कि वो अब जानना चाहते हैं कि इस रिश्ते के बारे में सिंसियरली वो सोचने वाले हैं। अगर अभी तक उन्होंने कुछ इस रिश्ते को लेकर सोचा नहीं है तो इस मंथ में वो इस चीज़ को लेकर सोचेंगे और एक समझदारी भरा निर्णय लें, इसके काफ़ी चांस है क्योंकि हर्मिट मोड पे जाने के बाद एक वाइस डिसीजन निकल कर आता है और आपके पार्टनर की एनर्जीज भी ऐसी ही दिख रही है। वहीं नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है फाइव ऑफ वॉन्ड्स। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि अगर अभी तक उन्होंने आपके लिए कुछ ऐसा नहीं किया है तो फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी बता रही है कि वो दुनिया से फाइट करने को भी तैयार हैं आपके लिए और इश्यूज को सॉर्ट आउट करना चाहेंगे और इसके लिए वो किसी से अगर उनको फाइट करना पड़े तो भी वो पीछे नहीं हटेंगे, इस तरह की एनर्जीज में रहेंगे। काफ़ी पैशनेट एनर्जी उनकी रहेगी क्योंकि वॉन्ड्स एनर्जी के काफ़ी कार्ड आए हैं यहाँ पे, तो आपको लेकर बहुत पैशन फील करेंगे इस मंथ में, ऐसी एनर्जीज में रहेंगे। वहीं ऐसा लग रहा है कि जो सिंगल पर्सन है उनके लिए भी ऐसा लग रहा है कि आपके अराउंड काफ़ी लोग हैं और ये चीज़ भी शायद कहीं ना कहीं आपके ऊपर इफेक्ट डाल रही है कि कोई पर्सन आप में इंटरेस्ट लेना चाहता है पर आपके अराउंड काफ़ी लोग हैं तो उन्हें लगता है कि बहुत कॉम्पिटिशन है उनका। कोई इंसान हो सकता है जो आपको दिल ही दिल में चाहता है पर उसको लगता है कि आपके अराउंड काफ़ी लोगों की वजह से वो आपसे कनेक्ट नहीं हो पा रहे, ऐसी भी एनर्जी दिख रही है कुछ लोगों के लिए। वहीं नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है जजमेंट का। तो इस मंथ में आपके लिए जस्टिस आता हुआ दिख रहा है, जजमेंट होगा, कोई बड़ा न्याय पूर्वक निर्णय लिया जाएगा आपके पक्ष में, यानी आपके हक में कोई फैसला हो सकता है। और यहाँ उसकी बड़ी अनाउंसमेंट भी होगी, जैसा आप मैनिफेस्ट कर रहे थे, जो आपकी दुआएं थी वो कबूल हो सकती है। इस मंथ में आपकी प्रार्थनाएं सुनी जाएगी और गॉड आपके साथ हैं और आपकी ये जो पॉजिटिव न्यूज़ आपके लिए आ रही है उसकी बड़ी अनाउंसमेंट होगी। और यहाँ कुछ लोगों के साथ थर्ड पार्टी है, जैसा कुछ लोगों के साथ फैमिली इंटरफेयर है, कुछ लोगों के लिए कोई थर्ड पर्सन है जिसका इंटरफेयर है, तो काफ़ी चीज़ें आपके बीच में आ रही है लव लाइफ को लेकर। तो उन सबसे रिलेटेड कोई बड़ी अनाउंसमेंट होगी आपके हक में, यानी थर्ड पार्टी में अगर आप हैं तो आपके पार्टनर आपको चुने, इसके काफ़ी चांस है और इसकी अनाउंसमेंट भी वो करेंगे बड़े लेवल पर। इस तरह की एनर्जीज यहाँ दिख रही है। तो जस्टिस आपके साथ होने वाला है, ऐसा कुछ होगा आपके लिए इस मंथ में। वहीं आपके लिए the wisdom of hidden realm oracle deck से यहाँ कार्ड आया है ड्रीम वॉकर का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि जैसा यहाँ की वर्ड्स दिए गए हैं, dreams the collective good illusions जी। अभी तक आपको काफ़ी भ्रम और दुश्चिंताएं थी अभी तक, और कुछ क्वेश्चंस के आंसर आप ढूंढ रहे हैं, शायद आप क्लियरली चाहते हैं अपने जीवन में, या आ, कुछ आपके क्वेश्चंस हैं तो उनको आ, अगर आप उससे रिलेटेड कुछ आंसर चाहते हैं तो यूनिवर्स आपको ड्रीम्स के थ्रू कुछ इंट्यूशंस आपको फील होंगे, कुछ साइंस आपको दिए जाएंगे, कुछ मैसेजेस आपको दिए जाएंगे, वो आपके ट्विन फ्लेम से रिलेटेड हो सकते हैं या आपकी लव लाइफ से रिलेटेड हो सकते हैं। तो ड्रीम्स के थ्रू आपको काफ़ी मैसेजेस इस मंथ में मिलने वाले हैं और उन चीज़ों को आपको इग्नोर नहीं करना है। ड्रीम्स के थ्रू जो मैसेजेस मिलते हैं उसको आपको समझने की कोशिश करनी है। और यहाँ नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है the queen of the light, और यहाँ जैसा इल्यूमिनेशन एंड अलाइनमेंट और सेलिब्रेशन जी, आपके लिए सेलिब्रेशन का एक बहुत बड़ा मौका आ रहा है। कोई खुशखबरी हो सकती है जो आप इस मंथ में सुनेंगे और आप बहुत अपने आप को ब्लेस्ड फील करेंगे, ऐसा कुछ होने वाला है और आप काफ़ी अलाइनमेंट में लग रहे हैं, आपकी एनर्जीज ऐसी रहेगी इस मंथ में। गॉड से बहुत हाई कनेक्शन आप फील करने वाले हैं इस मंथ में, ऐसा कुछ होगा और आपकी कोई बहुत बड़ी दिली इच्छा पूरी हो और आप उसे सेलिब्रेट करें, इसके चांस हैं। नेक्स्ट कार्ड आया है द हंग्री गोस्ट का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि कुछ लोगों के पास्ट कनेक्शन बहुत ख़राब रहे हैं, पूर्व स्थितियां या कह सकते हैं आपके पास्ट एक्सपीरियंस की वजह से अभी तक आप बहुत सारी दुश्चिंताओं से घिरे हैं। अभी भी ऐसा लग रहा है आपके लिए Pisces की कुछ लोग ब्रेकअप से गुजर के आए हैं, कुछ लोगों ने सेपरेशन, तलाक देखी हो सकती है और इसी वजह से आपको बहुत सारी ऐसी इनसिक्योरिटी है, असुरक्षा की भावना है और पुरानी बातें आप अभी बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं। कुछ चीज़ें हैं जो आप अभी तक अपने दिल में भुला नहीं पाए हैं या कुछ ऐसी ख़राब स्थितियों से गुजरने की वजह से आपकी मानसिक स्थिति में अभी तक उन चीज़ों को लेकर अभी डर आपके अंदर से गया नहीं है। ये सब चीज़ें यहाँ हंग्री गोस्ट में दिख रहा है कि आपको उन सब चीज़ों से ऊपर उठना है। तो इस स्थिति से बाहर निकलने की कोशिश करें और आपके लिए बहुत सारी पॉजिटिविटी और बहुत सारा गुड लक लिखा है। जैसा नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है the lady of the lightning का। और सरप्राइजेस जी, इस मंथ में आपके लिए कुछ सरप्राइज वे में सब कुछ ऐसा कुछ प्लान करने वाला है यूनिवर्स की जो आपने एक्सेप्ट भी नहीं किया, वो सरप्राइज वे में आपके लिए पूरा होगा। और थर्टी फाइव नंबर है, थ्री प्लस फाइव एट होता है, तो जस्टिस आपके लिए लिखा हुआ है और कुछ अनएक्सेप्टेड आपके लिए होने वाला है जो आपने सोचा भी ना हो, वो सब चीज़ें आपके लिए इस मंथ में कुछ सरप्राइज यूनिवर्स आपके लिए प्लान कर रहा है। और यहाँ नेक्स्ट कार्ड आया है the wise woman of wonderland.
और जो मैसेज के लिए कीवर्ड्स दिए गए हैं कॉम्प्रोमाइज़ और इंटेग्रिटी। जी, आपने काफ़ी कॉम्प्रोमाइज़ेस किए हैं, काफ़ी समझौते किए हैं जीवन में, और अभी तक आपकी स्थिति ऐसी रही है कि आपने बहुत कुछ सीखा है अपने लाइफ एक्सपीरियंस से, जीवन के अनुभवों से आपने बहुत कुछ सीखा है। तो वो सब चीज़ें इस मंथ में आपके लिए काम आने वाली है और कहीं ना कहीं आपकी जो विजडम है वो भी इस मंथ में बढ़ेगी, ऐसा यहाँ दिख रहा है। और आपको गाइडेंस भी बहुत अच्छी मिलेगी इस मंथ में, किसी वाइज पर्सन से गाइडेंस मिल सकती है। और ये ज़रूरी नहीं है कि एज में मेच्योर हो, पर ये माइंड से काफ़ी मेच्योर पर्सन है और उनकी गाइडेंस आपको लाइफ में बहुत ग्रो करने में मदद करेगी और इनकी वजह से आप काफ़ी पॉजिटिव आप अपने आप को फील करेंगे इस मंथ में, ऐसा कुछ दिख रहा है। और नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है the high lord of gratitude and service. तो यहाँ आपके लिए ऐसा लग रहा है कि आपको यहाँ योगा और मेडिटेशन भी सजेस्टेड होगा, जैसा कुछ लोग हंग्री गोस्ट का कार्ड भी आया था कि काफ़ी ओवर थिंकिंग वाली सिचुएशंस हैं, आप बहुत ज़्यादा सोचे जा रहे हैं किसी मैटर को लेकर, या बहुत नींद डिस्टर्ब हो सकती है, या कुछ लोग बहुत परेशानी भरे समय देखकर आए हैं, इस वजह से अपने आप को सुकून वाली स्थिति में अनुभव नहीं कर पा रहे हैं। तो उसके लिए यहाँ योगा और मेडिटेशन आपको बहुत रिलीफ देगा और ये चीज़ आपको कह सकते हैं यहाँ वहीं आपको ग्रेटिट्यूड भी शो करने के लिए कहा गया है कि जो भी आपको यूनिवर्स दे रहा है या जो भी आपके लिए ब्लेसिंग्स आ रही है उसके लिए ग्रेटिट्यूड ज़रूर शो करें और ये चीज़ आपकी लाइफ में और ज़्यादा पॉजिटिविटी बढ़ाएगी अगर आप ग्रेटिट्यूड शो करते हैं। और वहीं हम देख रहे हैं ओशो जैन कार्ड से आपके लिए कंडीशनिंग का कार्ड है। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि शायद आपने अभी हंसना मुस्कुराना छोड़ रखा है, अभी आप अपने आप को बहुत बंधा हुआ फील कर रहे हैं, जैसा यहाँ रोप देख रहे हैं आप अपने आप को हारा हुआ, थका हुआ और निराश परेशान समझ रहे हैं, जबकि आप ऐसे नहीं हैं जैसा आप यहाँ देख रहे हैं। आसपास शिप है और इनके बीच में लायन है, तो आप एक लायन की तरह हैं, आप बहुत करेजियस हैं, हिम्मत वाले हैं, कॉन्फिडेंस वाले हैं, पर अभी कुछ लाइफ एक्सपीरियंस या आपके कुछ जीवन अनुभव ऐसे रहे कि अपने आप को आपने काफ़ी टूटा हुआ महसूस कर रहे हैं। तो ऐसा महसूस ना करें, क्योंकि आप इस कंडीशन को देख रहे हैं जो परमानेंट नहीं है, आपके लिए बहुत कुछ चेंज होगा। जैसा नेक्स्ट कार्ड यहाँ आया है टोटलिटी का, तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप और आपके पार्टनर जो हैं इस मंथ में कुछ एफर्ट्स करने वाले हैं ताकि आप फिर से एक हो जाएं। तो यहाँ आपकी तरफ से भी एफर्ट्स दिख रहे हैं और आपके पार्टनर की तरफ से भी एफर्ट्स दिख रहे हैं। इवन आपका रिश्ता ब्रेकअप की तरफ जा रहा है, पर फिर भी कुछ ऐसा मैजिकल होने वाला है कि आप एक दूसरे के लिए एफर्ट्स करेंगे और इस मंथ में ये एफर्ट्स आपके कामयाब भी हो सकते हैं। जैसा यहाँ नेक्स्ट कार्ड आया है मोमेंट टू मोमेंट, तो यहाँ आपको धीरे धीरे आगे बढ़ने के लिए कहा जा रहा है।
और बहुत ज़्यादा रश ना करें रिश्तों में और टाइम दें रिश्तों को, अपने आप आपके लिए समय के साथ चीज़ें सही होना स्टार्ट हो जाएगी। जैसा नेक्स्ट कार्ड आपके लिए कंप्लीशन का कार्ड आया है, तो इस मंथ में आपके लिए ऐसा कुछ होगा कि आप अपने आप को बहुत कंप्लीट फुलफिल फील करेंगे, अपने अंदर से आपको ये संपूर्णता अनुभव होगी, ऐसा कुछ होने वाला है आपके लिए। और यहाँ हम देख रहे हैं जो पर्सन आपसे कनेक्ट हो सकते हैं उनके इनिशियल्स, ज़ोडिएक साइन और आपके पार्टनर की तरफ से मैसेज। एल नाम से हो सकता है आपके पार्टनर का नाम, कुछ लोगों के एक्स बैक हो सकते हैं, एच नाम से हो सकता है, एम टी जेड या एन। और वहीं राशि अगर हम देखें आपके पार्टनर की तो लियो हो सकते हैं कुछ लोगों के पार्टनर, सिंह राशि के, एक्वेरियस कुंभ राशि के, कैंसर यानी कर्क राशि के, लीब्रा यानी तुला राशि के। आपके पार्टनर की तरफ से message, I act like I don't care but I really do. जी वो ऐसा दिखाते हैं कि उन्हें परवाह नहीं है पर एक्चुअल में उन्हें बहुत परवाह है आपकी। I will free myself soon to be with you my love. जी वो आपके साथ होना चाहते हैं, कुछ समय वो आपके साथ बिताना चाहते हैं और चीज़ों से बाहर निकल कर आना चाहते हैं जिसमें वो उलझे हुए हैं अभी तक। I never leave you alone. जी वो आपका साथ कभी नहीं छोड़ेंगे, ऐसा मैसेज है। I need you in my life. जी वो अपने जीवन में आपको चाहते हैं। और I have self esteem issues, sorry if that interferes with my action. जी उनमें सेल्फ इस्टीम बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा अति स्वाभिमान है और ये चीज़ कहीं ना कहीं रिश्तों के बीच में आ जाती है और यही चीज़ को लेकर वो सॉरी फील कर रहे हैं आपसे। Will you accept me, वो चाहते हैं कि आप उन्हें एक्सेप्ट करें या वो आपसे पूछ रहे हैं कि क्या आप उन्हें एक्सेप्ट कर लेंगे। I daydream about you. जी वो आपको लेकर डे ड्रीम्स देखते हैं। तो आप लोगों के लिए यही मैसेजेस है और यही रीडिंग थी। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. Have a happy month Pisces.